Welcome back to my channel. आज हम बनाने वाले हैं कॉलीफ्लावर और फ़िश से कड़ी। तो ये बहुत ही सिंपल सी करी है, यहाँ पर ज़्यादा वक्त नहीं लगता है, बहुत जल्दी और झटपट से बनते हैं ये करी। तो CAULIFLOWER को पहले अच्छी तरह से काट के, साफ़ करके, धो के उसको थोड़ा सा बॉईल करके उसका पानी झड़ा के रख देते हैं। देखिए मैंने हल्का सा उसे बॉईल कर लिया, अभी उसका पानी मैंने हल्का ठंडा पानी से धो के अभी उसको पानी झड़ने के लिए रख दिया है। अभी यहाँ पर मैंने ले लिया कुछ रहू फ़िश, वो एकदम फ्रेश है, उसको मैंने नमक और हल्दी लगा के थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं और उसको कुछ देर के लिए रख देते हैं ताकि ये अच्छी तरह से फ़िश के साथ, नमक और हल्दी के साथ ये फ़िश मैरिनेट हो जाए। और यहाँ पर कढ़ाई पे डाल देते हैं सरसों का तेल। आप यहाँ पर चाहे तो वाइट ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो तेल जैसे ही गर्म हो जाता है, यहाँ पर जो फ़िश हमने पहले से मैरिनेट करके रखा है नमक और हल्दी से, वह फ़िश को अच्छी तरह से एकदम क्रिस्पी करके गोल्डन ब्राउन करके फ्राई कर लेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने एक स्लॉट का फ़िश तो फ्राई कर चुकी हूँ और ये दूसरा वाला भी मैंने फ्राई कर लिए। चलिए अभी उसी तेल में जो फुल गोभी मतलब जो CAULIFLOWER मैंने पहले से थोड़ा सा बॉईल करके रखे थे उसी को थोड़ा सा मतलब ज़्यादा नहीं, हल्का सा टॉस करके फ्राई कर लेते हैं ताकि उसका जो उबला हुआ फ्लेवर ना वो निकल जाए। तो जैसे कि देख सकते CAULIFLOWER हम लोगों का फ्राई हो चुका है। अब उसी कढ़ाई में, कढ़ाई चेंज नहीं करना है, ये जो स्पॉट्स दिख रहे हैं CAULIFLOWER का ही स्पॉट्स हैं, तो उसी में थोड़ा सा पाँच फ़ोरन दे सकते हैं या तो सादा ज़ीरा है वो दे सकते हैं। जैसे ज़ीरा थोड़ा सा स्प्रटर करने लगे, वो थोड़ा सा भूनने लगे, उसमें डाल देंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज जो मैंने एकदम पतला पतला करके काटा हुआ है। तो अभी प्याज को हल्का सा गुलाबी करेंगे, ज़्यादा आपको गोल्डन ब्राउन करके फ्राई नहीं करना है, हल्का सा गुलाबी या तो थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट जैसे हो जाएगा ना, इसमें हम डाल देंगे आलू। आलू हम यहाँ पर एक ही आलू डालेंगे, एकदम जैसे आलू का भुजिया जैसे काटते हैं ना वैसे लंबा लंबा करके मैंने एकदम पतला करके काटा है। कारण यही है झटपट खाना बनाना है, ज़्यादा टाइम नहीं है, तो बहुत जल्दी बनता है। इसकी वजह से आलू को भी छोटा करिए ताकि आलू जल्दी से गल जाए। तो आलू और प्याज दोनों को एक ही साथ अच्छी तरह से थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, ज़्यादा नहीं। यहाँ फ्राई करने का टाइम होगा तीन से चार मिनट का। जैसे कि देख सकते हैं आलू ब्राउन हो चुका है, तो अभी इसमें डाल देते हैं टमाटर। तो टमाटर आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा करके हम लोग डाल रहे हैं यहाँ पर टमाटर। मैंने यहाँ पर करीबन चार से पाँच बड़े बड़े टमाटर डाले हैं। साथ ही डाल देते हैं थोड़ा सा नमक ताकि टमाटर गल जाए। उसी के साथ ही डाल देते हैं यहाँ पर हल्दी, और हल्दी डालने के बाद डालेंगे थोड़ा सा मसाला। यहाँ पर मैंने डाला भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, और अभी सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला देंगे। सभी चीज़ों को मिलाने के बाद इसके साथ हम लोग डाल देते हैं यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर।
मैंने यहाँ पर लाल मिर्च का जो पाउडर ये दरदरा सा है। ये मैंने नॉर्मल पाउडर नहीं लिया है, घर में बनाया हुआ है। मैंने दरदरा सा कूट लिया लाल मिर्च को। तीखापन अपने हिसाब से डालिए, जैसा आपको तीखा खाना है उसके हिसाब से ही डालिएगा। हाँ यहाँ पर ये जो सब्ज़ी बनेगा, ये थोड़ा सा खट्टा बनेगा। ये खट्टा खट्टा बहुत अच्छा लगता है खाने में। जिन लोगों को अगर खट्टा कम चाहिए तो टमाटर थोड़ा कम कर दीजिएगा। इस सब्ज़ी को हम कवर करके कुक करेंगे चार से पाँच मिनट, ताकि ये जो आलू है, ये जो टमाटर है, सारे के सारे गल जाए। जो चार से पाँच मिनट बाद इसको थोड़ा सा खोल लेते हैं और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से दोबारा मिक्स कर देते हैं और अच्छी तरह से चला लेते हैं और फिर से चार से पाँच मिनट के लिए इसको कवर करके कुक करते हैं ताकि ये जो मसाले और ये जो टमाटर सारी अच्छी तरह से गल जाए। देखिए मैंने कवर हटा दिया चार से पाँच मिनट के बाद। देखते टमाटर जो है ना ये काफ़ी गल चुका है। इसको फिर से चला लेते थोड़ा सा और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिलाते हुए कुक करते हैं। और इसी तरह से हम लोग चार से पाँच मिनट फिर से कुक करेंगे। इस यहाँ पर अभी इसको और कवर नहीं करेंगे। ऐसी तरह से कुक करने का मतलब यही है ताकि इसका जो उबला हुआ फ्लेवर है वो निकल जाए। और आलू अगर नहीं गलता तो थोड़ा थोड़ा तोड़ दीजिएगा यहाँ पर आलू। आलू को तोड़ते हुए अच्छी तरह से इसको एकदम पकाइए। उसके बाद ही यहाँ पर हम मिला देते हैं अभी गोभी, जो हमने पहले से फ्राई करके रखे थे। अब गोभी के साथ ये सारे मसाले, टमाटर, आलू सब एक साथ कुक करेंगे। तो सारे गोभी मैंने डाल दिए हैं। अब इस गोभी के साथ चार से पाँच मिनट अच्छी तरह से फ्लेम को थोड़ा सा बढ़ा दीजिएगा और अच्छी तरह से कुक कीजिएगा ताकि ये मसाले एकदम पूरा कस जाए। देखिएगा, ऐसे जैसे जैसे पकाएँगे ना, इसमें से अच्छा खुशबू आने लगेगा और गोभी भी मसाले के साथ जैसे फ्राई होगा ना, उसका अलग से खुशबू आने लगेगा। तो इसी तरह से हम लोग चार से पाँच मिनट फिर से कुक कर लेते हैं और इसके बाद इसको फिर से थोड़ा सा कवर करेंगे ताकि ये जो गोभी का फ्लेवर, आलू का फ्लेवर सब एक साथ अभी मिल जाए। तो इसको फिर से कवर कर देते हैं चार से पाँच मिनट के लिए। चार से पाँच मिनट बाद इसको दोबारा खोल के हम लोग कुक कर रहे हैं। एक चीज़ आपने नोटिस किया होगा शायद से, यहाँ पर हम पानी नहीं डाल रहे हैं। पानी डालेंगे ना तो यहाँ पर ये ना पानी पानी कुछ अजीब सा जैसा टेस्ट आएगा। तो यहाँ पर पानी डालने का आपको ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ कवर करते हुए कुक करते जाना है। तो इससे क्या होगा, वेजिटेबल का जो खुद का खुद का जो पानी है ना, उसी पानी में ये कुक होगा और ये ज़्यादा टेस्टी बनेगा। अलग से बाहर से पानी देने का ज़रूरत नहीं, इसीलिए हम ना बीच बीच में कवर करते जा रहे हैं। तो इसी बीच में जैसे कवर करते कुक भी करेंगे तो ये सारे सब्जी ना उसी तरह से गल जाएगा। तो काफ़ी देर से हम लोग को ये कुकिंग कर रहे हैं, तो आप देख सकते हैं सब्जी का कलर कैसे बदल चुका है, लाल हो चुका है। तो ये कुकिंग हम लोग का हो चुका है। तो अभी यहाँ पर डाल देंगे पानी, यहाँ यहाँ थोड़ा सा बॉइलिंग पानी ही दीजिएगा। इससे क्या होगा, ये कुकिंग प्रोसेस बंद नहीं होगा, जल्दी से बॉयल भी आ जाएगा। तो ये डिपेंड करता है, अगर जितना ग्रेवी आपको खाना है उसके हिसाब से आप यहाँ पर पानी डाल दीजिए और अच्छी तरह से सब्जी को पानी के साथ मिला दीजिए ताकि जो मसाला है ना वो ग्रेवी वाले पानी के साथ मिल जाए। तो पानी मैंने पूरा डाल दिया जितना ज़रूरत था। अभी इसको बॉईल कर लेते हैं।
और इसी के साथ ही हम ऐड कर देते हैं यहाँ पर फ़िश, जो फ़िश हमने पहले से फ्राई करके रखे थे। तो फ़िश को अच्छी तरह से पानी में मतलब ये जो ग्रेवी है, ग्रेवी में डुबो देंगे ताकि फ़िश का जो फ्लेवर है वो ग्रेवी में अच्छी तरह से आ जाए। तो फ़िश हमने दे दिए, जैसे कि आप दे सकते हैं ये ग्रेवी में उबाल आ चुका है, ऑलरेडी बॉईल हो रहा है। तो यहाँ पर अगर नमक चेक कर लेते हैं, नमक अगर कम है तो दे दीजिएगा अभी। और लास्ट में, अंत में अगर आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर दे दीजिएगा और इसको थोड़ा कवर करके कुक कर लीजिएगा ताकि ये बॉईल अच्छी तरह से आ जाए। तो मैंने भी कवर कर दिया तीन से चार मिनट के लिए। तो तैयार हो चुका है गर्मा गर्म फूल गोभी का सब्जी, वो भी फ़िश से। ये आप एंजॉय कर सकते हैं स्टीम राइस, रोटी, पराठा, जैसे आप मन चाहें। तो आज का रेसिपी आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। और नए फ्रेंड्स जो मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब, ताकि जब भी मैं कोई रेसिपी बनाऊँ आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो आज के लिए इतना है, फिर मिलते हैं नया और सिंपल रेसिपी लेके। Till then bye bye and take care.